तो उत्तर प्रदेश स्थित बलिया में समाजवादी पार्टी के स्तंभ माने जाने वाले नारद राय ने अब पार्टी से अलग रुख अख्तियार कर लिया है। आपको बता दें कि उन्होंने गृह मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के नेता अमित शाह से रविवार रात मुलाकात की और इस दौरान सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के नेता और UP सरकार में आ, मंत्री ओम प्रकाश राजभर भी मौजूद रहे। सातवें चरण के मतदान से पहले नारद राय का पाला बदलना सपा के लिए एक तगड़ा झटका माना जा रहा है। बलिया लोकसभा सीट पर सपा ने सनातन पांडे को उम्मीदवार बनाया है और दावा है कि इस सीट से नारद खुद के लिए टिकट मांग रहे थे। टिकट न मिलने के बाद से ही उनके सुर बागी हो गए थे। नारद राय ने गृह मंत्री के साथ मुलाकात की तस्वीर भी शेयर कर दी और लिखा, दुनिया में भारत का डंका बजाने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारत के गृह मंत्री, राजनीति के चाणक्य अमित शाह के संकल्प की समाज के अंतिम पंक्ति में बसे गरीब को मजबूत करने वाली सोच और राष्ट्रवादी विचारधारा को मजबूत करूंगा। जय जय श्री राम। गृह मंत्री से मुलाकात करने से पहले राय ने अपने आवास पर समर्थकों की एक बैठक भी की और अखिलेश यादव को चेताया। समर्थकों के साथ सभा की एक तस्वीर पोस्ट कर नारद राय ने लिखा कि स्वर्गीय नेताजी का सेवक रहा हूं। नेताजी ने कहा था यदि अपने लोगों के सम्मान पर आंच आए तो किसी से भी बगावत कर जाना, लेकिन झुकना मत। नेताजी आपका दिया गुरु मंत्र अंतिम सांस तक याद रखूंगा और अपने लोगों के लिए सदैव लड़ूंगा। जय बागी बलिया, जय राजनारायण, जय जनेश्वर, जय मुलायम। और नारद राय तीन दशक से ज्यादा से राजनीति में हैं, भूमिहारों के बड़े नेता माने जाते हैं। रविवार को बलिया में अखिलेश यादव की रैली हुई थी, जिसमें अखिलेश के रवैये से नारद राय नाराज बताए जा रहे थे। आज ओम प्रकाश राजभर के साथ आ, कल रात में जब उन्होंने वाराणसी में अमित शाह से मुलाकात की और नारद राय सपा सरकार में पूर्व मंत्री और पूर्व विधायक भी रह चुके हैं। ऐसे में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मिलने के बाद नारद राय ने इस बारे में जानकारी भी साझा कर ली। तो अटकलें तेज हो गई हैं कि जल्द ही बीजेपी ज्वाइन कर लेंगे। दुनिया में भारत का डंका बजाने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारत के गृह मंत्री राजनीति के चाणक्य अमित शाह के संकल्प समाज के अंतिम पंक्ति में बसे गरीब को मजबूत करने वाली सोच को, राष्ट्रवादी विचारधारा को मजबूत करूंगा, ये उन्होंने ट्विटर पे लिखा। अब नारद राय ने सपा से बगावत करने से पहले अपने आवास पर समर्थकों की रैली बुला ली थी और इस रैली में भी एक भारी समर्थन उनके लिए देखने को मिल रहा था। और उन्होंने साफ तौर पे कहा कि मुलायम सिंह यादव का तो मैं सेवक रहा हूं और नेताजी ने कहा था कि अपने लोगों के सम्मान के लिए अगर बगावत करनी पड़े तो झुकना मत कर लेना और उन्हीं के गुरु मंत्र पर मैं आगे बढ़ रहा हूं। नारद राय एक बड़े नेता माने जाते हैं भूमिहार जाति के, लेकिन इस बार जब उन्हें टिकट नहीं दी गई तो बगावती सुर उनके आ, सुनने को मिल गए थे। अब देखना है कि समाजवादी पार्टी इस भीतरघात से कैसे निपटती है और बलिया में जो उनकी लड़ाई है उसे कैसे लड़ती है।
एग्जिट पोल 2024 1 जून शाम 6 बजे से, लोकसभा चुनाव के नतीजे 4 जून सुबह 7 बजे से। देखिए चुनाव नतीजों से जुड़ी हर खबर सबसे पहले, सबसे सटीक, केवल Amar Ujala पर। Amar Ujala dot com.